morphology of scorpions scorpions arachnids हैं और इनके body के दो major part होते हैं जो पहला part है उसको sphalothorics कहते हैं यहाँ पे यह sphalothorics दिखाया गया है यह वाला part और उसके बाद यहाँ से यहाँ तक यह जो portion है इसको हम abdomen कहते हैं अब जो sphalothorics है sphalothorics के अगर आप देखें तो sphalothorics के अंदर pedipelp मौझूद हैं यहाँ पे यह चलिसरा मौझूद है उसके लावा इसके अंदर four walking legs four pairs हैं वाकिंग legs के जो मौझूद है उसके लावा जो इसका abdomen है इसके abdomen को हम further तीन parts के अंदर divide करते हैं जिसको हम pre abdomen इसके बाद middle abdomen या post abdomen का नाम देते हैं और उसके साथ इसके last के उपर जो इसकी tail है वहाँ पे stinger मौझूद है जहाँ पे venom की production होती है और उसको prey की body के अंदर inject किया जाता है उसके बाद अगर हम scorpion की body की बात करें तो scorpion body is covered with cuticle जो के chitin और ten protein से मिलके बनी होती है उसके बाद scorpion की size की अगर हम बात करें तो इसके size के अंदर काफी variation है ये 8.5 से लेके 23 mm तक हो सकते हैं उसके बाद इनका जो opistosoma है opistosoma abdomen को कहते हैं जो sphalothorics है उसको prosoma भी कहते हैं ये further sub divided है जिसको हम pre-abdomin कह सकते हैं या post-abdomin कह सकते हैं उसके बाद इसमें जादा तर जो species है वो nocturnal है इसका मतलब ये है कि ये जादा तर रात के वकत बाहिर निकलते हैं अपने prey को capture करने के लिए उसके लावा scorpion cannibalistic है cannibalistic से क्या अमराद है ये एक दूस्टे को खा जाते हैं अगर इनको हम एक साथ में रखें तो अगर ये भूके हैं तो फिर ये अपनी खुराक के तौर पर अपने साथी को consume कर सकते हैं उसके बाद इनका जो last part है जो के tail है यहाँ पर vesicle मौझूद है और उसके साथ stringer मौझूद है और इसी part के अंदर यहाँ पर venom gland भी मौझूद होता है इनका जो stringer है वो curved structure है इसके जरीए ये अपना venom inject करते हैं इनसेक्ट की body के अंदर उसके लावा इसके जो body के segments हैं इन segments के उपर kills, city और bristles मौझूद है ये important structures है क्योंके इन structures को taxonomist मुखतलिफ species को एक दूसरे से separate करने के लिए इस्तवाल करते हैं क्योंके ये जो structures हैं ये unique structures हैं जो के मुखतलिफ species के अंदर मुखतलिफ किसम के होते हैं इसी वज़ा से इनको किया जाता है उसके बाद अगर हम venom gland की बात करें जो कि scorpion की tail के अंदर मौझूद है तो इसका जो last part है यहाँ पे venom gland मौझूद है इस venom gland के अंदर venom की production होती है और ये venom बाद में stinger के अंदर आता है और stinger के जरीए ये insect की body के अंदर inject किया जाता है और यहाँ पे हम देख सकते हैं कि यहाँ पे ये sensory structures मौझूद है यहाँ पे sensory hairs भी मौझूद है उसके लबा इस slide के अंदर अगर हम देखें तो scorpion के different body parts को दिखाया गया है ये pedipelk इसके साथ pedipelk का जो last part है यहाँ पे pincers मौझूद है जो के animal या इनका जो prey है उसको पकड़ने के काम आता है उसके बाद इसका ये वाला जो region है ये फैलो थॉरेक्स कहलाता है उसके बाद जो इसको अपिस्तो सोमा या abdomen है उसको हम तीन हिस्सों मेड़ वाइड करते है प्रोसोमा अपिस्तो सोमा और एक इसका last जो पार्ट है मेटा सोमा और ये जो different parts है इसके अंदर जो segments है इनकी तदाद vary करती है last जो portion है वो टेलसन कहलाता है जिसके अंदर venom gland और stringer मौझूद है अगर इस slide के अंदर हम देखें तो इस slide के अंदर यहाँ पे ये इसके कीला या पिंसर जिसकी मदद से ये प्रे को पकड़ता है उनको वाज़ तोर पर दिखाया गया है ये scorpion की eyes है उसके लावा ये इसका sphalothorix और उसके बाद इसके जो different और पिस्तो सोमा के parts है वस्तरण ये जो prosoma prosoma हम sphalothorix को कहते है उसके बाद ये जो इसका last वाला portion है इसको मुखतलिफ हिस्तों के अंदर divide किया जाता है इसका जो mesosoma है उसके अंदर seven segments है जबके इसका जो meta-soma है उसके अंदर five segments मौजूद है बसके इसके जो tail के segments है ये one, two, three, four, or five और उसके बाद इसका जो stinger मौजूद है जहां से ये one इंजेक्ट करता है और ये जो swollen portion होता है यहां पे इसका gland मौजूद होता है वैनम gland जिसके जरीए से ये one प्रोड्यूस करता है उसके लावा इसकी ये जो legs है four pairs of legs जो के functional legs है जो के walking legs है उसके लावा इसकी जो body है उसके पर जो exoskeleton है वो काइटन और टेन प्रोटीन पर मुश्तमिल होता है और ये मुखतलिफ किसम के habitats के अंदर रह सकते हैं जिसमें जादा जो prominent habitats हैं जहां पर ये पाए जाते हैं वो deserts और hilly areas यानि stones के नीचे मौजूद होते हैं उसके लावा ये muddy areas के अंदर भी मौजूद होते हैं तो scorpions important arachnids हैं इनकी जो body है उसके दो important part है sphalothorics और abdomen इसका जो abdomen है उसको further हम मुखतलिफ categories के अंदर divide करते हैं इनकी जो tail है वो segmented है जिसके अंदर five segments होते है उसका जो last part है वहाँ इनका telson और stringer मौजूद है वही पे venom gland मौजूद होता है जिससे venom के production करते हैं उसके लावा four pairs of functional eyes इनके अंदर मौजूद है और ये अपने prey को capture करने के लिए अपने जो pincers कला हैं उनका इस्तवाल करते हैं या फिर अपने venom के जरीए prey को immobilize करते हैं और फिर उसको अपनी food बनाते हैं